बड़ी आश्चरी की बात है कि जितने भी रसिक हुए हैं उन सब ने अपनी भावना का केंद्र बनाया है श्री किशोरी जू के चरण इसलिए हित हरिवंश जी क्या कह रहे हैं पद नक जोटसना वो कहते हैं कि श्री राधारानी के चारू चरणों के नक से जो जोटसना निकल रही है वो चारू चरण वो जोटसना ही हमारे जीवन का आधार है जीवन मूर है हमारा सरवस्व हैं जैसे एक चातक चंद्रमा की जोटसना को एक तक टाकता रहता है ऐसे ही हम रसिक भी किशोरी जू के चरणों की जोटसना को पीने के लिए पल पल आतुर रहते हैं क्योंकि किशोरी जू के चरणों का ऐसा प्रसाद है ऐसा महा प्रसाद है कि हिथरी वंश जी कहते हैं अपनी राधार सुधा निधी में कापी सरसा भक्तिश चमत कारिणी यदि कोई किशोरी जू के चरणों का उपासक है चरणों का पूजन करता है आराधना करता है भक्ति करता है तो किशोरी जू के चरणों में यदि कोई आश्रित है तो किशोरी जू की कृपा से उस प्राणी में एक चमत करित बिलक्षन अद्बुत अद्रिश्ट भक्ति का उदय होता है ये कमाल है किशोरी जू के चरणों की उपासना करने का अरे स्वयम शंकर जी कह रहे हैं वो चमत्कृत रस प्रदान करता है और शंकर जी कहते हैं हे किशोरी जू ये चमत्कित रस मैं पाना चाहता हूं इसी लिए मुझे अपने चरणों में स्थान दो शिरादा कृपा काटाक्ष में कह रहे हैं मुनींद्र विंदवंदीते त्रिलोक शोक हारिनि प्रसन वक्त्र पंकजे निकुंज भूविलासिनी ये शंकर जी कह रहे है मुनींद्र विंदवंदीते जो मुन्यू द्वारा वंदित है जिनके श्री चरणो की वंदना करते हैं तृलोक शोक हारिनी जो तृताप तृलोक के शोक का नाश करती है तो इसलिए रसिको ने श्री राधा रानी के श्री चरणो को ही अपना जीवन माना है चिराधा रानी के चरणार विंद को ही सर्वस्व माना है फिर हित हरिवंश जी कहते हैं राधा कराव चितपल्लव वल्लरी के राधा पदांक विलसन मधुरस थली के राधा यशो मुखरमत खगा वली के राधा विहार विपिने रमता मनों में ए किशोरिजू आप ही मेरी इष्ट हैं आप ही मेरी गुरु हैं आप ही मेरी उपास्या हैं आप ही मेरी सर्वस्व हैं मैं आपके पदपल्लव में अपना जीवन रखता हूं और हमारे श्री महराजी कहते हैं चर्णन की बली जाओं किशोरी तोरे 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 ब्रजेंद्रनन्दन ब्रिंदावनेश्वर श्री कृष्ण जब कुंज निकुंज की सीमाओं में वो ब्रिंदावनेश्वरी नंगे पाउं चलती है तो वो ब्रिंदावनेश्वर उनके चर्ण चिन्धों पर अपना शीष नवाते है उनके चर्ण रज को अपने मस्तक पर धारन करते है ऐसी वी महाहलादिनी शक्ती शिराधारानी वो इतनी दयालू है इतनी कृपालू है कि वो दीन अकिंचन को भी अपना लेती है और यहां तक कि किंकरी मान कर अपनी सेवा में रख लेती है इसलिए हे किशोरी जू हमें भी अपना कैंकर्य प्रदान करो हमें भी अपनी किसी सेवा में रख लो अब रसिकों की ऐसी कृपा प्राप्त हो गई है उनकी दया कृपा से अब ये चार पदार्थ भाते नहीं भुक्ती मुक्ती की भी लालसा नहीं धर्म अर्थ काम मोक्ष ये जो पुर्शार्थ ये अच्छे नहीं लगते किशोरी जो मैं मानता हूँ कि मुझे में तो इतनी भी ताकत नहीं है कि मैं कृष्ण की एकांतिक साधना कर सकूँ और उनके रस को प्राप्त कर सकूँ ये भी मुझे में वो ताकत नहीं है लेकिन रसिकों की ऐसी दया हो गई है कि हे रसिक नी हे रसिक नी जू हे रसिक शिरो मनी रती रस सागर तुम्हारे नाम गुण लीला का गुणगान करते करते रसिकों की क्रपा से अब उसमें ही मन लगने लगा है अब कोई धर्म अर्थ की लालसा नहीं है अब तो इसी रसमें मन लगता है यह हमारे गुरु की क्रपा है और तो और अब तो ऐसी अवस्था हो गई है किशोरी जू कि आप और रसिक वर इन युगल नाम युगल चिंतन यह आवशक्ता नहीं अब यह हमारी विवश्था हो गई है क्योंकि अब इनके बिना इनके चिंतन ध्यान के बिना रहा नहीं जाता तो अब भुक्ती की क्या काम ना अब तो हमें भुक्ती भी फीकी लगती है मुक्ती भी फीकी लगती है यहां तक की गुरू ने ऐसा ज्यान दिया है कि बैकुंठ भी फीका लगता है ऐसे बैकुंठ को मैं क्या करूँ जहां ना नंद बाबा है ना येशोदा मैया है ना गोप गौाल बाल है ना गोपिया है ना कालिंदी यमना जल है ऐसे बैकुंठ मैं अब जाने की आकांक्षा नहीं अब तो एक मात्र ब्रिंदावनेश्वर एवं ब्रिंदावनेश्वरी और उसमें भी वो ब्रिंदावनेश्वर जो ब्रिंदावनेश्वरी की नित दासता करते हैं ऐसे उपास की मैं नित उपास ना करना चाहता हूँ